हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल mining classes पर। आज का हमारा टॉपिक है प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन ऑफ shovel. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपके कोल इंडिया के एमटी के एग्ज़ाम gate पे आपको प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन पे shovel का, ड्रैगलाइन का ये आता ही है। तो हम लोग नया सीरीज़ शुरू करते हैं जिस पे हम लोग प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन सारी मशीनरी का करेंगे। चलिए इसे देखते हैं। प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन ऑफ shovel, इसको समझने से पहले हमको कुछ टर्मोलॉजी को समझना पड़ेगा और फिर उसके बाद ही हम इसके सारे न्यूमेरिकल्स बना सकेंगे। चलिए पहले देखते हैं इसके टर्मोलॉजी। बकेट कैपेसिटी, shovel एक लोडिंग मशीनरी है जो लोड करता है आपके डंपर्स पे और एंड डंपर्स जाके डंप करते हैं, डंपिंग यार्ड पे जाते हैं, जो भी however goes on in the open cast mines, जो भी वहाँ का प्रोसेस है। तो देखिए पहले आपको देखना बकेट कैपेसिटी क्या होता है। बकेट कैपेसिटी क्या होता है? Volume of bucket. बहुत सारे वॉल्यूम आते हैं अपने shovel के, like three cubic metre, five cubic metre, ten cubic metre, इतना मटेरियल उनके बकेट पे आ सकता है। नेक्स्ट है bucket fill factor and bucket fill ratio. ये आपको बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है। कैसे कि देखिए आपका बकेट कैपेसिटी कितने का होगा, फाइव क्यूबिक मीटर, बट ये ज़रूरी नहीं कि फाइव क्यूबिक मीटर ही मटेरियल उसमें आ रहा होगा। आप जो मिनरल उठा रहे हैं या जो भी आपके पास मिनरल अवेलेबल है, सो उस पर कुछ वाइट्स होता है, तो उस वजह से वो उस मिनरल के कारण वो total five cubic metre hundred percent bucket full नहीं होता है, कुछ ना कुछ रिमेनिंग रह ही जाता है। सो वो कहलाता है कितना बकेट पे एक्चुअल कैपेसिटी कितनी है और वॉल्यूम ऑफ बकेट कितना है, ये आपका कहला जाता है बकेट फिल फैक्टर। जैसे कि actual volume of material inside the bucket divide by volume of bucket. Swell factor is weight per unit volume before blasting, weight per unit volume after blasting. देखिए क्या होता है, सपोज करिए आप जब ब्लास्टिंग नहीं हुआ होता है तो वो इंस्टीट्यूट कंडीशन पे होता है, हमारा रॉक या जो भी मटेरियल होता है इंस्टीट्यूट कंडीशन पे होता है। सो वेट आपका पर यूनिट वॉल्यूम में क्या होगा, ज़्यादा होगा, बट ब्लास्टिंग होने के बाद उनमें वाइट्स क्रिएट हो जाता है, बोल्डर फॉर्मेशन होता है, वो स्कैटर्ड हो जाते हैं। सो पर्टिकुलर वॉल्यूम पे वेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। आप अज्यूम करिए जब इंटैक्ट कंडीशन है तो वन क्यूबिक मीटर वॉल्यूम पे एक टन मटेरियल आ रहा है, बट जब ब्लास्टिंग हो जाए तो उसके बाद क्या होता है, वो वन टन क्यूबिक में वन टन मटेरियल को हैंडल करने के लिए ज़रूरी नहीं कि वन क्यूबिक मीटर आपका मटे-, वॉल्यूम लगेगा, वो वन टन मटेरियल में भी फाइव क्यूबिक मीटर ले, टेन क्यूबिक मीटर ले, ट्वेंटी क्यूबिक मीटर ले। अब प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन पे इसका रिश्ता क्या है, देखिए अगर वो इंटैक्ट कंडीशन में है सो हमारा बकेट जो मान लीजिए फाइव क्यूबिक मीटर का हमारा बकेट कैपेसिटी है, तो फाइव क्यूबिक मीटर अगर वो इंटैक्ट कंडीशन पे है तो एक बार में वो अगर एक टन वन क्यूबिक मीटर में आ रहा है तो फाइव क्यूबिक मीटर जो हमारा मटेरियल है, जो बकेट कैपेसिटी है, वो एक बार में फाइव टन उठा सकता है। बट अब ब्लास्टिंग हो गया, वो लूज हो चुका है, उसमें फ्रेगमेंटेशन हुआ तो उसमें वाइट्स क्रिएट हो गए हैं, तो वो फाइव क्यूबिक मीटर बकेट पे फाइव टन नहीं आएगा, वो जितना स्वेल अप हो चुका है उससे कम ही आएगा। सो स्वेल फैक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपका मटेरियल पे वाइट्स आ गया, सो इससे क्या होता है, आपकी बकेट की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाती है। इसलिए जब हम लोग numerical पे लेते हैं, कैलकुलेशन पे आप आगे देखिएगा, स्वेल फैक्टर को डिवाइड किया जाता है। अगला है अवेलेबिलिटी फैक्टर। अवेलेबिलिटी फैक्टर क्या होता है, आपका मशीन आपको कितने समय तक अवेलेबल रहा। देखिए कोई भी एक मशीनरी है, एक शेड्यूल टाइम होता है अपने शिफ्ट का, आठ घंटे होते हैं जैसे कि अपने यहाँ पे जनरली, एंड उस मशीनरी का मेंटेनेंस कार्य होगा ही होगा, ठीक है। उसके बाद उस मशीनरी पे कुछ ब्रेकडाउन आएगा ही आएगा। सो मान लीजिए सपोज करिए एक मशीन है, एट आवर की शिफ्ट है, उस पर उसे वन आवर मेंटेनेंस लगा, वन आवर उस पर ब्रेकडाउन पे लगा। सो क्या हो जाएगा, टोटल आवर कितने उससे मिल गए, six hour. So availability factor क्या हो जाएगा, सिक्स डिवाइड बाई एट। एट क्या है आपका, ये शिफ्ट आवर। इस तरह से आप निकाल सकते हैं आपका अवेलेबिलिटी फैक्टर। यूटिलाइजेशन फैक्टर, हम लोगों ने देखा अवेलेबिलिटी फैक्टर क्या होता है। अवेलेबिलिटी फैक्टर में सिर्फ आपको एक ही चीज़ माइनस करना पड़ता है, आइडल हवा। देखिए क्या होता है अवेलेबिलिटी फैक्टर, मतलब आपका अवेलेबल कितना टाइम था। हमने देखा कि आठ घंटे की शिफ्ट है, आपने मेंटेनेंस आवर लिया एक घंटा, ब्रेकडाउन अटेंड करने पे लग गया एक घंटा, आपके पास अवेलेबल कितना रहा है टाइम काम करने को मशीनरी के लिए छः घंटा। बट किसी वजह से हमारा जो डंपर है, ड्रैग लाइन है, कोई भी मशीनरी है, वो आइडल रह गया, ड्रैग लाइन आइडल रह गया। आइडल किसी भी वजह से, जैसे कि आपके shovel केस पे उसके पास डंपर नहीं है या कुछ ऑक्सिलरी वर्क कर रहा है इसलिए वो आइडल रह गया। सो मान लीजिए एक घंटा आइडल रह गया तो क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस वन बराबर हो जाएगा आपका फाइव। सो आपका यूटिलाइजेशन फैक्टर क्या हो जाएगा, फाइव डिवाइड बाई एट। इस तरह से हम लोग यूटिलाइजेशन फैक्टर कैलकुलेट कर सकते हैं। और gate पे डायरेक्ट numerical आया हुआ है इस पे, सो ये आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
चलिए इसका numerical देखते हैं। numerical पे numerical पे दिया हुआ एक shovel लोडिंग है जो ब्रोकन आयरन ओर को लोड कर रहा है, जिसकी बकेट कैपेसिटी है फाइव क्यूबिक मीटर और उसका साइकिल टाइम है sixty second. Cycle time means एक पास के लिए वो सिक्सटी सेकेंड ले रहा है। एंड बकेट फिल रेशियो, इसे बकेट फिल फैक्टर भी कहा जाता है, ये है point eight. And rock looseness factor and swell factor है आपका वन पॉइंट फाइव। और साथ ही साथ में shovel working time utilization factor is पॉइंट सिक्स। हमको कैलकुलेट करना है output of shovel per day, daily output of shovel. So चलिए इसे देखते हैं कैसे बनेगा।
Productivity calculation के लिए आपको सबसे पहले कैलकुलेट करना पड़ता है कि एक पास पे बकेट कितना मटेरियल लोड कर सकता है। देखिए, bucket capacity multiplied with bucket fill factor divide by swell factor, ये आपका एक फार्मूला है जिससे आप एक पास पे कितना है कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए, बकेट कैपेसिटी आपका मान लीजिए टेन क्यूबिक मीटर और बकेट फिल फैक्टर आपका फिफ्टी परसेंट, तो इसका मतलब क्या हुआ, टेन क्यूबिक मीटर का ओनली फिफ्टी परसेंट ही आपका ऑक्यूपाइड हो रहा मटेरियल को हैंडल करने पर, और फिफ्टी परसेंट पे वाइट्स हैं या वो उस पर वो फिल नहीं हो पा रहा है। सो आपका एक्चुअल बकेट पे कितना आपका क्यूबिक मीटर यूज़ हुआ, ओनली फाइव क्यूबिक मीटर। और स्वेल फैक्टर क्या होता है, आफ्टर ब्लास्टिंग आपका वो लूज हो गया, फ्रेगमेंट हो गया, उस पर क्या आ गया, वाइट्स आ गया। वाइट्स आने के कारण क्या हो जाएगा, आप जब उस पर डालेंगे बकेट पे, जब वो मटेरियल रहेगा तो क्या वो फुल्ली यूटिलाइज होगा, नहीं होगा, वो बकेट का पूरा कैपेसिटी यूटिलाइज नहीं हो पाए, इसलिए स्वेल फैक्टर को डिवाइड किया जाता है। जब आपने एक बार में कितना वॉल्यूम लिफ्ट होता आपने कैलकुलेट कर लिया, तो आपको पता चल गया कि एक साइकिल टाइम, उसका पर्टिकुलर साइकिल टाइम पे कितना लोड हो सकता है, और उस पर्टिकुलर साइकिल टाइम पे अगर लोड कितना हो सकता है हम जान गए, तो हम उस साइकिल टाइम की मदद से डिज़ायर्ड साइकिल टाइम या डिज़ायर्ड टाइम पे कितने समय पर एक घंटे आपका एट आवर्स शिफ्ट के लिए या एक दिन के लिए या आपका महीने के लिए या साल के लिए, वन ईयर, वो कितना लोड कर सकता है, उसकी प्रोडक्टिविटी क्या होगी कैलकुलेट हम लोग कर सकते हैं। क्योंकि सिंगल पास में हमको पता चल जाएगा एक पास में कितना लोड करता है, तो वो मतलब एक साइकिल टाइम में उसने कितना लोड किया। साइकिल टाइम आपको पता है सिक्सटी सेकेंड लगभग या जो भी ऐसा होता है, उस सिक्सटी सेकेंड की मदद से आप निकाल सकते हैं कि वो वन आवर में कितना पास क्रिएट करेगा, और वन आवर में इतना पास क्रिएट करेगा तो आपका शिफ्ट में कितना पास होगा, शिफ्ट में अगर इतना पास है तो फिर पर्टिकुलर डे पे कितना पास होगा, फिर उसके बाद ईयर पे कितना पास होगा। इस तरह से कैलकुलेट करके हम लोग आराम से उसका आउटपुट निकाल सकते हैं। ये आपका ईयरली हो गया। अब नेक्स्ट आपका आ जाता है एक्चुअल प्रोडक्टिविटी क्या हुआ। एक्चुअल प्रोडक्टिविटी ये हो जाएगा कि आपने यूटिलाइजेशन कितना किया। देखिए आठ घंटे की आपको मशीनरी मिलेगी तो आप आठ घंटे उसे लगातार काम नहीं कर पाते हैं। numerical पे मेंशन होगा यूटिलाइजेशन फैक्टर, तो यूटिलाइजेशन फैक्टर को हमको मल्टीप्लाई करना पड़ता है एक्चुअल जो जितना भी आपका कैलकुलेट पे आया है। अगर यूटिलाइजेशन फैक्टर नहीं दिया हुआ है इसका मतलब वो हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट है, और यूटिलाइजेशन फैक्टर दिया हुआ है सो आप जब ये कैलकुलेट कर लेंगे तो उसके बाद आपको लास्ट में यूटिलाइजेशन फैक्टर कैलकुलेट करना पड़ेगा। मान लीजिए आठ घंटे की आवर्स है, आठ घंटे आवर्स पे वो काम कर रहा है तो उसने हंड्रेड टन निकाल, हंड्रेड टन उसने उठाया, बट साथ में अगर बोल दिया यूटिलाइजेशन फैक्टर फिफ्टी है तो आपको हंड्रेड इंटू पॉइंट फाइव हो जाएगा, क्योंकि 50% है उसका। सो वो आंसर आ जाएगा आपका 50 ओनली। सो इस तरह से यूटिलाइजेशन फैक्टर को देखना पड़ता है। अभी numerical हम जब बनाएंगे तो उस पर आपको समझ में आ जाएगा कि इसे कैसे कैलकुलेट करते हैं। देखिए numerical पे दिया हुआ है 5 क्यूबिक मीटर आपका बकेट कैपेसिटी है, 0.8 है आपका bucket fill ratio and 1.5 है आपका सॉइल फैक्टर। तो इसे कैलकुलेट करने पे क्या आ जाएगा 2.67। ये 2.67 है, एक पास में वो कितना मटेरियल लोड कर सकता है। और numerical पे दिया हुआ 60 सेकेंड साइकिल टाइम है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ 60 सेकेंड मीन्स एक मिनट, मतलब एक मिनट में वो एक पास लाता है और उस एक पास में वो 2.67 क्यूबिक मीटर मटेरियल लोड करता है। तो एक घंटे पे उसे कितने पास होंगे, number of passes will be 60। Then एक पास पे 2.67 क्यूबिक मीटर मटेरियल हैंडल कर रहा है, तो 60 पास पे हो जाएगा 160.2 क्यूबिक मीटर मटेरियल। और देखिए 60 पास 1 आवर पे हो रहा है, तो पर्टिकुलर एक दिन पे कितने हवा होते हैं, 24 आवर। हमको कैलकुलेट करना है, है पर डे का आउटपुट। सो 1 आवर पे 160.2, then 24 hours means per day कितना हो जाएगा 3844.8 क्यूबिक मीटर। ये केस तब का है जब यूटिलाइजेशन फैक्टर 100% है। वो ने पर डे का कैलकुलेट कर लिया था कि 3844.8 क्यूबिक मीटर वो हैंडल कर सकता है पर डे, बट हमारे numerical पे दिया हुआ है कि यूटिलाइजेशन फैक्टर 0.6 है, मतलब कि अगर 100% यूटिलाइज होता है तो वो इतना हैंडल कर सकता है, बट 0.6 वो यूटिलाइजेशन फैक्टर है उसका। सो क्या हो जाएगा 3844 मल्टीप्लाइड हो जाएगा आपका 0.6 से, सो आपका आंसर आ जाएगा 230.8 क्यूबिक मीटर पर डे। इसीलिए यूटिलाइजेशन फैक्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है। आप जितना ज़्यादा मशीनरी को यूटिलाइज करेंगे आपका प्रोडक्शन बढ़ेगा। हमेशा याद रखिएगा यूटिलाइजेशन फैक्टर को लास्ट पे आपका जो पर डे आउटपुट होता है अगर 100% दिया हुआ है तो आपका आंसर ये हो जाएगा। आपका 100% यूटिलाइजेशन नहीं है, मतलब 100% का मतलब 1, यूटिलाइजेशन फैक्टर अगर 1 है तो आपका ये हो जाएगा, और 100% से कम है मतलब यहाँ पे 60% है तो ये हो गया होगा 0.6, तो आपका आंसर ये हो जाएगा। इसके न्यूमेरिकल्स आते ही हैं आपके एग्जाम पे, और इसके बाद मैं ड्रैगलाइन की प्रोडक्टिविटी की कैलकुलेशन पे numerical लाऊंगा, लगभग सिमिलर है, बस उसमें कुछ टर्मिनोलॉजी नए होंगे। बाकी wish you all the best आप सभी को। gate पे, कोल इंडिया के mt पे ये क्वेश्चन आता ही है, और stay tuned with mining classes. आप मुझसे डाउट हो तो पूछ सकते हैं। Thank you.